क्या सोचकर आप ये घोषणाएं करते हैं, ये जो मुफ्त की पॉलिटिक्स जिसको लोग कहते हैं?
इसमें दो चीज़ें हैं। पहली चीज़ तो अगर मैं हमारे देश के बच्चों को अच्छी शिक्षा मुफ्त में देता हूँ, मुझे नहीं लगता इससे बड़ा राष्ट्र निर्माण का कोई काम हो सकता है। अगर मैं अपने लोगों को ये गारंटी और सुरक्षा चक्र देता हूँ, भाई तुम्हारे घर में कोई भी बीमार हो चिंता ना करना, तुम्हारी सरकार है और तुम्हारा सारा इलाज मुफ्त कराऊंगा, मुझे नहीं लगता इससे बड़ा राष्ट्र निर्माण का और सेवा का काम कोई हो सकता है। फिर सरकार होती किस लिए? अगर अपने लोगों का स्कूल नहीं दे सके, शिक्षा नहीं दे सके, बच्चों को अच्छी इलाज ना करा सके, तो लानत है ऐसी सरकार के ऊपर। अब मेरे को ये बताइए, ये जितने मंत्री मुख्यमंत्री घूमते हैं, जितने बड़े-बड़े लोग, आप तो ज़्यादा मिलते होंगे इन लोगों से, इनमें इनके सबके घर की बिजली फ्री है। चार चार हज़ार यूनिट महीना बिजली फ्री, एक एक मंत्री की चार हज़ार यूनिट बिजली मुफ्त होती है एक महीने में। तो अगर मैंने कह दिया कि मेरे लोगों को मैं 200-300 यूनिट बिजली मुफ्त दूंगा, तो बताओ क्या गुनाह कर दिया मैंने। सारे मेरे ऊपर चढ़ के पड़ रहे हैं, पूरे सारी पार्टियां मेरे को गालियां दे रही हैं, सारे पत्रकार मेरे को गालियां दे रहे हैं कि Kejriwal मुफ्त क्यों देता है। मैं अगर कमा लेता, खा जाता ये सारा पैसा, तो तकलीफ नहीं थी किसी को। मैंने कहा नहीं, मैं ईमानदारी से काम करूंगा, मैं खाऊंगा नहीं, मैं भ्रष्टाचार नहीं करूंगा, जितना पैसा बचता है मैं सारा जनता के अंदर अलग-अलग सहूलियत दे देता हूँ। तो मैंने तो कसम खाई है, जो जो सहूलियत मंत्रियों को फ्री में मिलती है मैं अपने लोगों को भी फ्री में दूंगा। हर आम आदमी को खास आदमी बनाऊंगा मैं इस देश का।